पांच अगस्त को जम्मू कश्मीर में भारत का पूरा संविधान लागू हुआ, पूरा कानून लागू हुआ। सत्तर साल से जम्मू कश्मीर और लद्दाख के विकास में जो सबसे बड़ी रुकावट थी वो हमने पांच अगस्त को हटा दी। लेकिन भाइयों और बहनों, तभी से एक Congress वालों में, उनकी मिली भगत वालों के पेट में ऐसा दर्द उठा है, ऐसा दर्द उठा है कि कोई दवा काम ही नहीं कर पा रही है। ये Congress के पेट में दर्द Congress की लाइलाज बीमारी बन गया है। और Congress को ऐसी बीमारी हुई है, ऐसी बीमारी हुई है। हम स्वच्छ भारत की बात करते हैं तो Congress के पेट में मरोड़ होने लगती है। हम सर्जिकल स्ट्राइक की बात करते हैं तो Congress का पेट दर्द इतना बढ़ जाता है कि बस पूछिए ही मत। और जब गलती से कोई बालाकोट का नाम लेता है तो Congress दर्द के मारे उछलने लगती है, छटपटाने लगती है। अब तो देश भी यह जान गया है कि Congress को यह दर्द होता क्यों है, किसकी हमदर्दी किसके लिए है। आपने देखा है ना, Congress के नेताओं के कश्मीर पर जो बयान आए, वो बयान किसके काम आ रहे हैं? Congress के नेता जो बोल रहे हैं उसका लाभ कौन उठा रहा है? कहां कहां उसका फायदा उठाया जा रहा है? कहां कहां इस्तेमाल किया जा रहा है? आपको पता है ना कौन कर रहा है, फायदा उठा रहा है? सही बताया आपने। कौन उठा रहा है फायदा? कौन उठा रहा है फायदा? अब Congress वालों को जवाब देना चाहिए कि आप ऐसा कैसा बोल रहे हो, ऐसा क्यों बोल रहे हो जो Pakistan के लोगों को अच्छा लगता है। अरे हिंदुस्तान के लोगों को अच्छा लगे ये बोलने की भी तो हिम्मत दिखाओ जरा।
Congress के नेताओं ने जो झूठे दावे modi को घेरने के लिए, उन्हीं दावों को पकड़कर, उन्हीं की भाषा को पकड़कर, उन्हीं की बयानों को पकड़ करके आज Pakistan पूरी दुनिया के अंदर अपना केस मजबूत बनाने के लिए इनका उपयोग कर रही है, इनके बयानों का उपयोग कर रही है। मैं हैरान हूं, एक तरफ दर्द और दूसरी तरफ हमदर्द। Pakistan के साथ ये कौन सी केमिस्ट्री है? ये किसकी केमिस्ट्री है? ये केमिस्ट्री किसके लिए है? भाइयों बहनों, इस चुनाव में आप सबको इसका जवाब ढूंढना ही पड़ेगा। और मैं Congress के लोगों को हमेशा कहता हूं, आपको modi का जितना विरोध करना है करिए, जितने आरोप लगाने हैं लगाइए, जितना झूठ बोलना है बोलिए, जब तक जनता जनार्दन का आशीर्वाद है, modi पर तुम्हारा कोई दाग चिपकने वाला नहीं है। लेकिन कम से कम मैं आपका बहुत आभारी हूं, आपके प्यार के लिए आपका आभारी हूं। भाइयों बहनों, modi को जितना बड़ा बड़ा बुरा जो कहना है कहो, लेकिन कम से कम मां भारती की तो इज्जत करो, भारत माता का तो गौरव करो। सीमाएं ऐसे तो मत ला दो जो देश का नुकसान कर दे। भाइयों बहनों, और इसके साथ ही बड़ी बात यह भी है कि Congress में भी जो आर्टिकल तीन सौ सत्तर को हटाने के सबसे मुखर विरोधी हैं, यही टोली अब Haryana को संभालने के लिए आगे आ रही है। आप मुझे बताइए, ये यहां के जवानों का अपमान है कि नहीं है? यहां के शहीदों का अपमान है कि नहीं है? यहां की वीर माताओं का अपमान है कि नहीं? Congress को Haryana के उन माताओं की, उन बेटियों की संवेदना का बिल्कुल ख्याल नहीं है जिन्होंने अपने सपूतों को, अपने सुहाग को, अपने पिता को मां भारती के लिए शहीद होते हुए देखा है। Congress को Haryana के उन वीर सपूतों की भावनाओं से बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता जो जम्मू कश्मीर और लद्दाख की सुरक्षा के लिए वहां डटे हुए हैं।